लिखो हंडेट स्पीड है टैन मिनट की ठीक है इसका क्या है जिसकी लिख जाए वह अनवाद कर लेंगे वाकि जो सभी को मैं उसका पांच मिनट का एट्टी का बोलूँगा ठीक है तो लिखेंगे सब यह ठीक है लिखो रेडी संयुक्त सरकारें नहीं चली लेकिन उसके पीछे राजनितिक हतकंडे थे अगर कोई राजनितिक पार्टी जिम्मेदारी से काम नहीं करती तो विधान में यह इसपस्ट है कि राष्टपती शासन अपने हाथ में लें मैं एक उधारन देता हूँ कि समिधान में आदिवासी हरी जनों के उत्थान के लिए प्रण किया गया था कि दस वर्ष में उनकी सामाजिक तथा आर्थिक इस्थती को सुधार देंगे लेकिन यह सरकार उसमें भी अस्फल रही उसको एक बार दस वर्ष के लिए बढ़ाय गया और दुबारा फिर दस वर्ष के लिए बढ़ाया गया इसी तरह से उसको बढ़ाते जा रहे हैं लेकिन उनकी आर्थिक और सामाजिक उन्नती आप नहीं कर पाई हैं इस काम में सरकार विल्कुल अस्फल हुई है पिछली बार सरकार पर अविस्वास का प्रस्ताब भी आया था और बह पास होने बाला था इसलिए मेरा कहना है कि हमारे देश में यह जो बेकारी की समस्या है बह एक बहुत ही भैंकर समस्या है महुद है यह भी बिचार किया गया है कि जो ब्यक्ति समाज में काम करता है चाहे आविस्कार का काम करे चाहे दूसरा कोई काम करे उसको उस काम में तब तक सफलता नहीं मिल सकती है जब तक कि समाज का सहयोग या समाज ने जो परिस्रम किया है या कुछ आविस्कार किया है उसका उप्योग उसको प्राप्त ना हो उसका उप्योग वहना कर सके इसलिए जब भी कोई व्यक्त किसी वस्तु का आविस्कार करता है तो आविस्कार करने में ना केवल उसका अपना परिस्रम रहता है लेकिन साथ ही साथ समाज ने जो काम किया होता है चाहे विज्ञान के छेत्र में या प्रधोग की के छेत्र में या किसी अन्य छेत्र में उस सबसे भी बह लावानवित होता है इसलिए जब हम किसी आविश्कार के अधिकार की रक्षा करना चाहते हैं तो उसके साथ साथ यह भी बिचार हमारे दमाग में आता है जिस व्यक्ती ने समाज की साहता से आविश्कार किया है उस समाज को भी उसका फल अधिक से अधिक मिलना चाहिए माननीय मंतरी जी ने भी कहा है कि पैटन्ट ला इस सिध्धान पर आधारित होना चाहिए मैं समझता हूँ कि पैटन्ट लाके पीछे दो सिध्धान्त निश्चित हैं पहला सिध्धान्त तो यहा है कि जो व्यक्ति परिस्रम करके धन लगा कर अपना दिमाग लगा कर कि किसी बस्तू का आविश्कार करता है उसके तथा अपने परिवार के लोगों के अधिकारों की जहां रक्षा होनी चाहिए उसके साथ ही साथ जैसा मैंने अभी कहा है कोई ब्यक्ति समाज में ब्यर्थ में काम नहीं करता है वरन पिछले समाज के लोगों ने जो जो काम किये होते हैं चाहे बिज्ञान के छेत्र में या प्रोधोगी के छेत्र में या किसी अन्य छेत्र में और जिनके आधार पर बह कोई आविश्कार करता है उसको उसका प्रतिफल तो मिले लेकिन जो परणाम हो उसका प्रतिफल समाज को भी मिलना चाहिए मंत्री महुदा ने कहा है कि जो यह सिद्धान्त है बह भी इस विद्यक के पीछे इस्थापित किया गया है और इस बात का ध्यान रखा गया है कि जहां हम किसी व्यक्ति के आविश्कार के जो अधिकार है चाहे धन के उपारजन का अधिकार हो या प्रतिष्ठा प्राप्त करने का अधिकार हो उसे प्रतिष्ठा का और चाहे धन का दौनों का लाव व्यक्ति विशेश को भी मिले महोद है देश में जो उध्योग धन्दा चल रहा है या देश की उन्नती करने का देश में समरद्धी लाने का जो बैग्यानिक या प्रधोगि की ये आविश्कार हो रहा है उसमें भी उसका उप्योग पूरा-पूरा हो यदि ऐसा हो तभी मैं समझता हूँ कि हमारी पैटन्ट प्रणाली सफल सिद्ध हो सकती है यह प्रास्न उठ सकता है कि किस सीमा तक व्यक्ति के अधिकार की रक्षा की जाए और किस सीमा तक उसके अधिकार का हनन किया जाए ताकि समाज का अधिक से अधिक लाव हो समाज उसका अधिक से अधिक उप्योग कर सके एक द्रश्टी कौन जो इसके पीछे है हमें इस बात का अभिमान है कि हम 101 करूड है हमारी कई जातियां, कई धर्म, कई भासाएं और कई प्रकार के रिति रिवाज है इस बिवज़ता से हमें लाव उठाना चाहिए किन्तु आज भेद भाव का भूत हमारे सिर पर चड़ रहा है भारत को सुतंतरता मिली है इसका अर्थ यह होना चाहिए कि गरीबों की सेवा के लिए आज तक हमें जो सुवधाएं उपलब्द नहीं थी बे मिली हैं जिस प्रकार भरतने अयुध्या के राज्य को राम का समझ कर सेवक व्रति से राज्य का काम समाला था उसी प्रकार हमें समझना चाहिए कि राज्य गरीब जनता का है और उसके नाम पर उसके संरक्षक बन कर हमें उसको चलाना है अब गरीब को ऐसा अनवव होना चाहिए कि हर एक उसकी सेवा में लग रहा है सूरे के उद्य होने पर धनी गरीब सब के घरों में प्रकास पहुंचता है ठीक उसी प्रकार स्वराज्य का लाब सब को एक समान मिलना चाहिए इसका सुख धनी निर्धन सब को बरावर मिलना चाहिए जनता को हमने बचन दिया था कि स्वराज्य मिलने पर हम आपके दुख दूर करेंगे अब बह समय आ गया है जबकि हमें अपने उस दिये हुए बचन को सार्थक करना है इतने बड़े देश में विचार भेद होना सभाविक है देखना यह है कि हम लोगों के विचारों में कुछ समान अंस भी हैं या नहीं यदि हैं तो समान कार्यकरम बनाईए इस प्रिकार कार्यकरने से हमारे भेदवाव कम होते होते एक दिन मिट जाएंगे और अच्छी बातों का अपने आप उधे होने लगेगा अगर उसी प्रिकार भेद इस्थापित करने का प्रत्न किया गया तो लोग सत्ता के पीछे पढ़ जाएंगे और स्वराज्य प्राप्त होने का आनंद हम लोगों को नहीं मिल सकेगा अध्यक्ष जी किसी भी देश की विदेश नीती अपने में कोई स्वतंत्र नीती नहीं होती है बरन वह किसी देश की आंत्रिक नीती को इस्पष्ट करती है उधारन के लिए हम अमरीका को ले सकते हैं उसने अपने यहां अधिक अन पैदा किया और जब उसके पास अनाज फालतु बच गया तब बह अपने बकाया अनाज की विक्क्री के लिए ऐसे देशों की तलास करने लगा जो उधार पर माल ले सकते हो किन्तु हमारी आंत्रिक नीती ने यह तै किया कि खर्चीले ढंग से सरकार चलाएंगे और स्वधेशी मुद्रा की कोई रासी हमारे पास नहीं बचेगी हमने कर भी लगा दिये स्टॉप दस मिनट की है और हंडेट की स्पीड आई जो हंडेट वाला अनुवाद करना चाहिए वो हंडेट का और वाकी मैं एट्टी का अलग बोलाँ ठीक है है